अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, ये मेरा फ़र्स्ट व्लॉग है। कैसे हैं आप सब लोग? देखें, बहुत ठंड हो रही है लाहौर में और ये विंडो से बाहर का नज़ारा है। हल्की हल्की धूप निकली है, लेकिन बहुत सर्दी है। इधर मेरे बच्चे सारे सोकर उठ गए हैं। मैंने अभी बिस्तर तय नहीं किए हैं। बच्चे जो है अपनी सुस्ती उतार रहे हैं, अयान भी सोकर उठ चुके हैं। और यहाँ पर तहरीम फ़ातिमा अपना पेपर याद कर रही हैं, फ़ाइनल पेपर्स की तैयारी कर रही हैं, क्योंकि अभी विंटर वेकेशन है, बच्चे घर में ही अपनी तैयारी कर रहे हैं। इधर मैं नाश्ते की तैयारी कर रही हूँ तो मैंने चाय बनाने के लिए रखी है। आँच बिल्कुल धीमी है क्योंकि सिलेंडर है और गैस बिल्कुल भी नहीं आती है, सर्दियाँ हैं तो गैस को भूल ही जाओ। यहाँ मैंने आटा गूंद कर रखा है, ये वाइट आटा है। वाइट आटे के पराठे बहुत बहुत ही मज़ेदार होते हैं हमारे घर में। वाइट आटे के पराठे शौक़ से खाते हैं। यहाँ अयान का पराठा सबसे पहले बना रही हूँ ताकि वो जल्दी से नाश्ता कर ले। वो बहुत रो रहा था कि बस मुझे जल्दी से नाश्ता चाहिए, तो इसलिए आँच बहुत हल्की है और पराठा बनने में बहुत देर हो रही है। वाइट आटे के पराठे वैसे भी देर से बनते हैं और फिर सिलेंडर पे तो और भी देर से बनते हैं। गैस की वजह से बहुत बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है। पराठों को लाल करना, सुर्ख बनाना बहुत मुश्किल है क्योंकि ये वाली आँच जो होती है सिलेंडर की, ये इसमें इतनी ज़्यादा तेज़ी नहीं होती है कि जल्दी से पराठों को सुर्ख कर सके, तो इसलिए आराम आराम से इसको सेका जाता है। और यहाँ मैंने तहरीम के लिए चौरस पराठा रेडी करके रखा है। उसको चौरस पराठा बहुत पसंद है। यहाँ तहरीम के लिए चौरस पराठा बना रही हूँ। उसको क्रंची क्रिस्पी सा पराठा पसंद है जो बिल्कुल रेड रेड हो। हालांकि मैंने उसे कहा है कि सिलेंडर पे इतनी जल्दी ये पराठा नहीं तैयार होगा, लेकिन वो बज़िद है कि मुझे रेड पराठा ही चाहिए और क्रंची सा चाहिए। तो चलो कोशिश कर रहे हैं। यहाँ अम्मी जो है ऑमलेट बना रही हैं बच्चों के लिए। बच्चों को ऑमलेट बहुत पसंद है और बच्चे मेरे ऑमलेट पराठे के साथ बहुत शौक़ से खाते हैं। इधर फिर तहरीम का पराठा बनने में देर लग रही है क्योंकि गैस ज़रा भी आने को नहीं दे रही, तो उसको मैं प्रेस कर कर के रेड कर रही हूँ। इधर मैंने तवे पे ऑमलेट डाल दिया है। मेरे बच्चे अमूमन धनिए वाले और मिर्च मसाले वाले, प्याज वाले ऑमलेट नहीं खाते। जस्ट वो ब्लैक पेपर और सॉल्ट, बस इस तरह का ऑमलेट पसंद करते हैं। फिर मैं उनके पीसेस कर देती हूँ तो उनको पिज़्ज़ा की तरह लगते हैं तो वो आराम से खा लेते हैं। तो ऑमलेट भी देखें कितनी देर से बन रहा है, सिर्फ सिलेंडर की वजह से। <laughs> यहाँ पराठे हमारे रेडी हो चुके हैं, नाश्ता हमारा डन हो चुका है। ये रात की दाल है नाश्ते के साथ ही ऑमलेट है, ये चाय। और ये हैं जी मेरे बेटे सबसे छोटे बुरहान खान, मोहम्मद बुरहान खान। और ये है मेरी बेटी सबसे बड़ी तहरीम फ़ातिमा। और ये है मेरा बेटा मोहम्मद अयान। ये तहरीम फ़ातिमा से छोटा है और बुरहान खान से बड़ा है। यहाँ हम मज़े से नाश्ता करें, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह नाश्ता कर रहे हैं हम सब। और ये है मेरी अम्मी जान, मेरी अम्मी हैं और हम सब हमारा नाश्ता कर रहे हैं। बहुत मज़ा आ रहा है। बच्चे यहाँ पर मदरसे जा रहे हैं।
तहरीम फ़ातिमा अपना कुरान पाक मुकम्मल कर चुकी हैं और बुरहान का नूरानी कायदा है। बुरहान और तहरीम फ़ातिमा दो बजे मदरसे जाते हैं अपनी नानों के साथ और फिर जल्दी ही आ जाते हैं। इधर मैंने बच्चों के जाने के बाद जल्दी से किचन को नीट एंड क्लीन किया है ताकि बच्चों के आने से पहले जल्दी जल्दी काम ख़त्म हो जाए। जब तक किचन नीट एंड क्लीन ना हो मुझे सुकून नहीं मिलता है, आमतौर पे किसी को नहीं मिलता, क्यों ऐसा ही है। और फिर बच्चे आ गए हैं मदरसे से, ये पढ़ने बैठे हैं, घर में ही ट्यूशन पढ़ते हैं, मैं ख़ुद पढ़ाती हूँ। बच्चे पेपर्स की तैयारी कर रहे हैं और जल्दी जल्दी याद कर रहे हैं ताकि अच्छे अच्छे पेपर्स दे सकें, नहीं तो फिर डंडे से पिटाई होनी है कि <laughs> ऐसा कुछ नहीं है। बहुत प्यारे बच्चे हैं मेरे। और यहाँ मैं शाम के लिए मेथी बारीक बारीक काट रही हूँ। कुछ समझ नहीं आ रहा था क्या बनाया जाए, तो मेथी, आलू और मटर यही मुझे ठीक लगा क्योंकि ठंड बहुत ज़्यादा है तो फिर सब्ज़ी ज़रा ज़्यादा शौक़ से खाई जाती है। तो यहाँ मटर जो हैं वो मैंने पहले ही चुन के रख लिए थे, थोड़े से हैं, थोड़े मैंने फ्रीज़ किए हैं, वो मैं बाद में निकालूंगी। यहाँ मेथी बारीक बारीक काट रही हूँ और फिर यहाँ आलू मैं छोटे छोटे काट रही हूँ ताकि सिलेंडर पे ये दम पे ही पक जाएँ, क्योंकि सिलेंडर पे बहुत ज़्यादा गैस जो है वो नहीं आती है। और प्याज हमारी यहाँ ब्राउन हो रही है हल्की हल्की। सारे मसाले वगैरह मैंने रेडी करके रखे हैं। यहाँ मेथी मैंने भिगो दी है और बस ये भी जो है सब कुछ डाल के मैं बिल्कुल डन करूँगी। यहाँ टमाटर भी मैं काट रही हूँ ताकि बस सब एक साथ डालूँ और सब रेडी करके छोड़ दूँ। बारीक बारीक टमाटर काटे हैं ताकि ये भी जल्दी से गल जाए। और प्याज ब्राउन होने का नाम नहीं ले रही है, देख रहे हैं आप सब। और अगर आपको मेरा ब्लॉग पसंद आए तो लाइक करें।